chirag paswan को अगर हो हिम्मत, शेर का बेटा है, शेर है, तो लोकसभा सदन में उठाए। और chirag paswan जो बतौली कर रहे हैं, मनुवादी ब्राह्मणवादी मानसिकता से ग्रसित और भाजपा के सरकार में कोई नई बात नहीं है कि हमारे नेता लोग आज हाथ में चूड़ी पहन रखे हैं, सदन में बात कहने की हिम्मत नहीं है। में सबसे बड़ा सवाल है कि कितने लोग अनुसूचित जाति जनजाति से थे। अगर आप देश में चाहते हैं कि दलितों का हित हो, फायदा ज्यादा से ज्यादा हो, तो आप अलग से ईडब्ल्यूएस के तर्ज पे 10% आरक्षण दे देते। अगर नहीं माने, ये लोग वापस नहीं लिया, तो 21 अप्रैल को भारत बंद होगा। आज इसका मैं जोरदार तरीके से समर्थन देता हूं। और जो समाज की नेता है और जो समाज की बात नहीं करता है, तो लोकसभा में हिम्मत हो तो बात करके देखे ना भाई। ये बात हो रही संवैधानिक पद को खत्म करने की बात। आजादी के 77 साल होने को जा रहे हैं साहब, रोस्टर फॉलो नहीं किया जाता है पूर्ण रूप से कि ईडब्ल्यूएस के जो फायदा ले रहे हैं वो नहीं दिख रहा है। मेरे पिताजी सचिवालय में क्लर्क रहे, चपरासी रहे, और वो चरतल्ला अगर मकान बना लिए तो समृद्ध हो गए।
SC ST आरक्षण को लेकर देश के सबसे बड़े न्यायालय Supreme Court के तरफ से ऐतिहासिक फैसला सुनाया गया। सात जजों की पीठ ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया और कहा कि SC ST आरक्षण में कोटे के अंदर कोटे को मंजूरी दी जाती है। क्रीमी लेयर की बात की गई और कहा गया कि भाई सब कैटेगरी इसमें अब होगा। क्रीमी लेयर मतलब कि जो SC ST के अंदर आने वाली जाति अगर वो संपूर्ण हो गया है, अगर वो हर तरीके से राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक तौर पर समृद्ध हो गया है, तो उसे आरक्षण का फायदा नहीं मिलना चाहिए। एक बात और जिक्र किया गया कि जिस व्यक्ति को एक बार आरक्षण का लाभ मिल गया उसकी अगली पीढ़ी को आरक्षण का लाभ नहीं मिलना चाहिए। अब इस फैसले के बाद राजनीतिक दल के नेताओं के लिए एक बड़ा संकट बन गया है और जो नेता है वो अपनी प्रतिक्रिया दी है। कई लोगों ने कहा है कि भाई इस तरह के फैसले सही नहीं है, क्योंकि आज भी समाज में छुआछूत व्याप्त है। मेरे साथ इंजीनियर राजकुमार पासवान, पासवान समाज से आते हैं, एससी कैटेगरी है आपका। Supreme Court का जो फैसला आया है, कहा जा रहा है कि भाई SC ST गरीबों के हित में है, आप मानते हैं कि आपके हित में ये फैसला है?
देखिए, Supreme Court सुप्रीम है और उसका सम्मान भी करते हैं, लेकिन ये जो फैसला आई है कोटे में कोटा, क्रीमी लेयर लागू करने की बात, तो ये असंवैधानिक रूप से है। संविधान को बाइफर्केटिंग करके और जो नियमावली नियम कानून के तहत ये किया गया है कोटे में कोटा, तो मैं वैसे मानसिकता के जो जज, 7 सदस्य खंडपीठ के जो जज लोग बैठे हुए थे, जो फैसला सुनाए, उसमें सबसे बड़ा सवाल है कि कितने लोग अनुसूचित जाति जनजाति से थे।
एक थे।
एक थे, 6 लोग जो फैसला दिए वो एक एक जज जो थे वो असहमति जता रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि अनुसूचित जाति जनजाति का जो रिजर्वेशन पॉलिसी आई थी और जो बाबा साहब ने जो बात रखे थे गोलमेज सम्मेलन में, पूना पैक्ट में, जो संविधान बनने से पहले, तो वो लड़ाई लड़ करके जो दिया था वो इसलिए नहीं, क्रीमी लेयर के लिए बात नहीं हुई थी। वहां पे क्या बात हुई थी कि सामंतवादियों के मुख्य धारा में लाने के लिए, सामंतवादी के मुख्य धारा में लाने के लिए दलित को, अनुसूचित जाति जनजाति को, इसलिए साढ़े बाईस प्रतिशत आरक्षण आई थी। अब क्या किया जा रहा है Supreme Court के द्वारा कि हम ही लोग में अब लड़ाया जा रहा है, हम लोग को बांटा जा रहा है, जो कि जायज नहीं है, संवैधानिक रूप से सही नहीं है। अगर आप क्रीमी लेयर को देखते हैं तो साहब आपके Supreme Court में ही, जुडिशियरी में ही आपको कॉलेजियम सिस्टम नहीं दिखता। आजादी के 77 साल होने को जा रहे हैं साहब, रोस्टर फॉलो नहीं किया जाता पूर्ण रूप से। आपको आज बता दूं कि ईडब्ल्यूएस के जो फायदा ले रहे हैं वो नहीं दिख रहा है। तो आप कौन सी मानसिकता का ये पूरक है, आप कौन सा फैसला दें? अगर आपको फैसला ही सुनाना है, अगर आप देश में चाहते हैं कि दलितों का हित हो, फायदा ज्यादा से ज्यादा हो, तो आप अलग से ईडब्ल्यूएस के तर्ज पे 10% आरक्षण दे देते।
राजकुमार जी, एक सवाल इसमें भी है, Supreme Court अगर कहती है कि भाई जिस व्यक्ति को अगर कोई ऐसी, कोई व्यक्ति एससी कैटेगरी में आता है, अगर वो यूपीएससी क्वालिफाई कर जाता है, आईएएस आईपीएस बन जाता है, नेता मंत्री बन जाता है, सांसद बन जाता है, तो उसे आरक्षण का लाभ नहीं मिलना चाहिए। आपको नहीं लगता है कि भाई वो व्यक्ति जो एक सांसद बन गया, एक आईएएस आईपीएस बन गया, वो आरक्षण का लायक है, उसे आरक्षण मिलना चाहिए?
अरे साहब, मेरे पिताजी सचिवालय में क्लर्क रहे, चपरासी रहे, और वो चरतल्ला अगर मकान बना लिए तो समृद्ध हो गए। उनके बेटा क्या कर रहे हैं ये मायने रखता है। और आपको बता दूं कि ये रिजर्वेशन पॉलिसी कोटा में कोटा, ये राजनीति में नहीं है रिजर्वे बात हो रही है, ये बात हो रही है संवैधानिक पद को खत्म करने की बात। उस पे अगर आपको लागू करना ही है तो साउथ वाली पॉलिसी लागू कीजिए, जो साउथ में चल रहा है वो उस पे आप लागू कीजिए। तो कहीं ना कहीं ये मनुवादी ब्राह्मणवादी मानसिकता से ग्रसित और भाजपा के सरकार में कोई नई बात नहीं है। एट्रोसिटी एक्ट को भी आपको खत्म किया जा रहा था, तो उस समय देश का दलित, देश के अनुसूचित जाति जनजाति लोग 2 अप्रैल 2018 को सड़कों पे आया। और Supreme Court सुप्रीम नहीं है, उससे ऊपर लोकसभा सदन है और राज्यसभा है, राष्ट्रपति महोदय है। तो इस पे Supreme Court का भी फैसला को हम लोग बैकफुट पे ला सकते हैं। अगर नहीं माने, ये लोग वापस नहीं लिया, तो 21 अप्रैल को भारत बंद होगा। आज इसका मैं जोरदार तरीके से समर्थन देता हूं, समर्थन करता हूं, जेल भी जाने का काम करेंगे, जेल भी भरने का काम।
लेकिन ये भारत बंद कौन करेगा? नेता करेंगे। चूंकि आम जो गरीब हैं, जो एससी एससी कैटेगरी में आते हैं, उनके लिए तो नहीं लगता है कि भाई उनके हित की बात इसमें की गई है।
देखिए
या तो कहा जा रहा है कि जो अमीर दलित हो गए हैं उनको बाहर कर दीजिए, जो गरीब है उनमें बांट दीजिए, फिर दिक्कत क्यों है गरीबी की?
साहब, आज जो जो आज बहाली आती है, तो उसमें आप क्या लिखते हैं?
गरीबों के
अगर सीट फुलफिल नहीं होता है तो क्या लिखते हैं? कैंडिडेट्स आर नॉट अवेलेबल. तो जब आप कोटा में कोटा ला करके नीचे वाले पौधान पे हमारा जहां पे समाज का लिटरेसी दर कहते हैं बयालीस प्रतिशत है, पैंतीस प्रतिशत, मतलब कि अन, ये इलिटरेट लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, पढ़ाई शिक्षा दीक्षा में नहीं मिल पाई है अभी तक पूरा, तो वो वो कहाँ से कंपटीशन कर पाएंगे? वहां पे वहां पे भी कहा जाएगा कि the candidates are not available. तो आप उस सीट को एक के तरह से अपने घर में रखना चाहते हैं, जो कि हम लोग कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जो हमारे नेता लोग हैं और जो समाज की नेता है और जो समाज की बात नहीं करता है, तो लोकसभा में हिम्मत हो तो बात करके देखें ना भाई। आपकी हिम्मत है नहीं, आप हाई कोर्ट के फैसले पे आप करें कि मैं क्षमा चाहेंगे, Supreme Court के फैसले पे, यार पैच, Supreme Court के फैसले पे आप कह रहे हैं कि Supreme Court जाएंगे। अरे साहब, आपको चुन करके समाज ने भेजा है हाई कोर्ट में, मैं ये लोकसभा में और राज्यसभा में बात करने के लिए, राष्ट्रपति से मिलने के लिए, आप सिर्फ फोटो सेशन के लिए कि कहावत है,
chirag paswan की बात कर रहे हैं,
कहावत है एक कि भोजइयों का भाई और दुल्हों का भाई, दुल्हों का भाई दुल्हनियों का भाई। तो ऐसे नहीं चलेगा, लग्गी से घास खिलाने से नहीं चलेगा। आपको सदन में है तो सदन में आप बात कीजिए, अमित शाह से मिलिए, प्रधानमंत्री से मिलिए। आप अपने घर बचाने के लिए, परिवार बचाने के लिए आप बात करने जाते हैं, लेकिन यहां नहीं। सुनिए, मेन क्या है कि समाज को कमजोर रखने की ये साजिश है, और जो सरकार में बैठे हुए लोग हैं वो भी चाहता कि ये हो।
एक अंतिम सवाल आपसे राजकुमार जी ले लेते हैं, क्योंकि आपने chirag paswan का जिक्र किया। chirag paswan ने इस फैसले पर सवाल खड़ा किया और कहा कि भाई समाज में छुआछूत व्याप्त है। उन्होंने कई उदाहरण दिए कि भाई मंदिर में जाने के बाद मंदिर धोया जाता है, छुआछूत समाज में है, इसलिए यहाँ पे क्रीमी लेयर की बात हो ही नहीं सकती है। आपको लगता है कि भाई अभी भी अपवाद को छोड़ दिया जाए, छुआछूत है दलितों के साथ कोई दूसरा कास्ट, अपर कास्ट के लोग छुआछूत जैसी कुप्रथा का शिकार दलित हो रहा है?
देखिए, जो ब्राह्मणवादी मानसिकता के लोग हैं, आज भी बड़े पैमाने पे आ, ये छुआछूत चल रही है। कहीं पे मंदिर में घुसने नहीं दिया जाता, कहीं पे आ, ये पूजा करने नहीं दिया जाता, कहीं पे गांव में अनटचेबिलिटी, और अनटचेबिलिटी को लेकर के, छुआछूत को लेकर के ही ये रिजर्वेशन पॉलिसी आया था संवैधानिक रूप से।
मकसद वो था।
हाँ, मकसद वो था। लेकिन आज इसको आ, ये कोटे में कोटा, क्रीमी लेयर बांट करके आप कहीं, आप साहब बिहार सरकार में अगर है, स्टेट वाइज अगर किया जाएगा तो अभी तक आप पदोन्नति में प्रमोशन नहीं दिए। हमारी जो जाति है पासवान, वो देश में 28 राज्य हैं, उन 28 राज्यों में से मात्र 6 राज्य में रिजर्वेशन मिलता है और 22 राज्य में नहीं मिलता है। आज देश आजाद हुए सतहत्तर साल हो गए, तो साहब आप कौन सी राजनीति की बात करते हैं, आप कौन सा रिजर्वेशन की बात करते हैं? तो सारा सर मैं एक ही चीज कहता हूं कि हमारे नेता लोग आज हाथ में चूड़ी पहन रखे हैं, सदन में बात कहने की हिम्मत नहीं है। और ये Supreme Court के फैसले को अगर कोई रिवोल्ट करवा सकता है और उसको वापस मतलब लिया जा सकता है, तो देश की जनता, देश के अनुसूचित जाति जनजाति सड़क पे आएंगे, तब लोकसभा सदन और राष्ट्रपति उस पर मोहर लगाएगा। तो मुझे यहाँ जहां तक ये समझ में आता है, नहीं तो ये लोग तो आज तक चाटुकारिता किए हैं, आज तक मलाई खाए पूरे परिवार, आज तक समाज को दिया क्या है? लेकिन कोटे में कोटा ये उचित नहीं है, असंवैधानिक है और इसका मैं खंडन करता हूं, विरोध करता हूं इस फैसले।
चलिए, बेशक अभी असंवैधानिक कहा जाता हो, लेकिन देश के सबसे बड़े न्यायालय सात जजों के पीछे एक के बहुमत के साथ इस ऐतिहासिक फैसले को सुनाई है। हालांकि कई तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही है। chirag paswan ने कहा कि भाई छुआछूत है, इसलिए एससी में क्रीमी लेयर की बात हो ही नहीं सकती है। इंजीनियर राजकुमार पासवान इन्होंने कहा कि भाई ये असंवैधानिक है।
साहब आर्टिकल साहब आर्टिकल 14 को देखिए, समानता का अधिकार, आर्टिकल 16 को देखिए, आर्टिकल 19 का देखिए, भारत संविधान 341 का हवाला जो दे रहे हैं, तो आप किस ओर ले जा रहे हैं? उस हवाला के अनुसार ये फिट नहीं बैठता है। आप एक तरफ हमको ये संपूर्ण अधिकार नहीं देते हैं और chirag paswan जो बतौली कर रहे हैं वो सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि हम बिहार के अखबारों में छप जाएं, देश के अखबारों में छप जाएं और राष्ट्रीय मीडिया मुझे नोटिस करे और हम अपनी बात को झूठ मूठ के, तो गुमराह करने की साजिश है। और chirag paswan को अगर हो हिम्मत, शेर का बेटा है, शेर है, तो लोकसभा सदन में उठाए, नरेंद्र मोदी को आंख दिखाए, अमित शाह को आंख दिखाने की अगर हिम्मत तो लोकसभा में आवाज उठाए।
मामला चूंकि न्यायालय से जुड़ा है तो ऐसे में chirag paswan ने कहा था कि भाई सरकार के स्तर पर अपनी बातों को रखेंगे। बहरहाल आप क्या सोचते हैं इस पूरे विषय को लेकर, आप कितना समझ पाते हैं और क्या सोचते हैं? क्या Supreme Court का फैसला ये दलित महादलित के हित में है, या फिर जैसा कि ये कह रहे हैं कि ये हमारे अस्तित्व को ख़त्म करने की एक साजिश है? आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।